Welcome to AnalysoPedia. यह आपको history, culture, case studies, analysis, marketing और Business Strategy के बारे में सारी जानकारियाँ मिलेगी। तो without further ado let's get started. आज का topic है Funskool. Funskool इंडिया का लीडिंग ब्रांड है। किसमें? बच्चों के खिलौने में, राइट? बट हम में से कितने लोग जानते हैं कि इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई, इस कंपनी को बनाया किसने था और कैसे ये कंपनी इतनी बड़ी बन गई? तो चलिए आज इसके बारे में जानते हैं। 1980 के दशक में फाउंडर, Funskool के फाउंडर रवि मेमन जी वहाँ अब्रॉड में ट्रैवल किया करते थे बिजनेस के सिलसिले में। जब भी वो आते थे तो वो बच्चों के लिए खिलौने लाया करते थे। मेमन, रवि मेमन जी जो मेमन पिल्ले के आ, बेटे थे और मेमन मापिल्लई एमआरएफ के फाउंडर थे, उनके बेटे थे रवि मेमन। उन्होंने उनसे पूछा कि क्या इंडिया हाई क्वालिटी टायर्स बना सकता है, तो क्या हाई क्वालिटी और स्टैंडर्ड क्वालिटी के खिलौने नहीं बना सकता? तब उनके दिमाग में एक आइडिया आया और 1986 में, 1986 में Funskool का निर्माण किया गया। Funskool 1987 में बना। ये, ये एक जॉइंट वेंचर था एमआरएफ और अमेरिकन टॉय कंपनी हैस्ब्रो का। Funskool सबसे पहले फॉरेन टॉय कंपनीज के प्रोडक्ट्स को इंडिया में बेचा करती थी। फिर उसके बाद Funskool का अपना मैन्युफैक्चरिंग यूनिट बना इंडिया के गोवा में। फिर सेकंड यूनिट बना यानी फैक्ट्री बना रानीपत में। हर कंपनी का एक अलग विजन होता है। Funskool का विजन क्या था? Funskool का विजन बहुत ही सिंपल और बहुत ही अच्छा था। Funskool का विजन था कि इंडिया का हर बच्चा सिर्फ खेलते खेलते खेलने नहीं सीखे, बढ़ना भी सीखे। उसे एक सक्सेसफुल मैन बनाने के लिए या सक्सेसफुल ह्यूमन बीइंग बनाने के लिए Funskool ने एक अपना एक अलग विजन बनाया कि हर बच्चा खेलते खेलते सिर्फ खेलेगा नहीं, बढ़ेगा भी। उसे सिर्फ फिजिकली खुशी नहीं मिलेगी, मेंटली और स्पिरिचुअली भी उसकी ग्रोथ होगी। उसकी ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए खिलौने बनाए जाएंगे ताकि बच्चा खेलते खेलते पढ़े भी और बढ़े भी।
एक खिलौना क्या होता है? एक ऑब्जेक्ट होता है, एक मिनिएचर होता है, एक रेप्लिका होता है या ऐसा कुछ जो बच्चा खेल सके, राइट? आपको तो पता ही होगा कि इंडिया वर्ल्ड का सेकेंड लार्जेस्ट पॉपुलेशन कंट्री है। क्या आपको ये पता है कि इसका 20% आबादी सिर्फ एक से लेकर 12 साल के बच्चों का है? इंडिया में इंडस वैली सिविलाइजेशन से ही खिलौने बनाए जा रहे हैं। तो आपको इसका अंदाज़ा हो गया होगा कि बढ़ती डेवलपमेंट और बढ़ती हुई डिस्पोजेबल इनकम का एक देश के नागरिक का एक विलिंगनेस और कैपेसिटी दोनों होता है कि वो बच्चों पर खर्च कर सके, राइट? तो आपको अब पता चल गया होगा कि इंडिया टॉय के मार्केट में एक बहुत बड़ा शेयर कवर करता है। पहले के ज़माने में जो ट्रेडिशनल टॉयज़ बनते थे, आजकल के ज़माने में बैटरी ऑपरेटेड से लेके इंटेलिजेंट इलेक्ट्रॉनिक्स और मोर सोफिस्टिकेटेड टॉयज़ बनने लगे। सिर्फ इंडिया के कंज्यूमर के पास सिर्फ विलिंगनेस ही नहीं, कैपेसिटी भी है सिक्योरिटी का, सेफ्टी का और यहाँ तक कि बच्चों के टॉयज़ का, ताकि बच्चों की ऑलराउंडर डेवलप हो सके। बहुत सारे इंटरनेशनल टॉय ब्रांड के साथ एक्सपोर्ट करके डिस्ट्रीब्यूशन राइट्स हासिल करके इंडिया का लीडिंग ब्रांड बन गया। डैनिश लेगो ग्रुप का भी डिस्ट्रीब्यूशन राइट्स इसे मिल चुका था। 2010 में FUNSKOOL इंडिया का लीडिंग Marketing ब्रांड बना और इससे उसको 70% हाइक जो कि सेल्स में उसको प्रॉफिट में मिला। उसकी सेल्स ग्रोथ 70% तक चली गई। बच्चों के खिलौने को दो सेगमेंट में डिवाइड कर दिया गया। एक था ट्रेडिशनल मार्केट, ट्रेडिशनल टॉयज़ का मार्केट और दूसरा था वीडियो गेम्स का। 2015 में ट्रेडिशनल टॉयज़ 64% मार्केट शेयर पे थी, जो कि बहुत स्लो इम्प्रूव कर रही थी, ग्रो कर रही थी। लेकिन वीडियो गेम का मार्केट शेयर 36% था, जो कि था तो कम, लेकिन बहुत ही ट्रिमेंडसली ग्रो कर रहा था। ये एक्सपेक्ट किया जा रहा था 2018 के एंड तक ये ट्रेडिशनल टॉय मार्केट को भी सरपास कर जाएगा। 2019 में जॉन बेबी, जो FUNSKOOL इंडिया के सीईओ हैं, उन्होंने ये स्टेटमेंट दिया था कि 35% इंडिया का पॉपुलेशन, जो कि 14 साल के बच्चों के, बच्चों का है, यानी 14 साल के नीचे, नीचे के बच्चों का जो पॉपुलेशन है, उनमें टॉय मार्केट को खुद लीड करना और एक लीडिंग ब्रांड बने रहना इंडिया में एक बहुत बड़ा अच्छा फ्यूचर होगा।
लेकिन इंडिया में टॉय मार्केट का लीडर बने रहना क्या इतना आसान था? बिल्कुल नहीं, क्योंकि लीडरशिप और लीडिंग करना ऐसे में तो दिखता तो बहुत ईजी है, पर उसको सस्टेन करना उतना ही मुश्किल। 2016 में डीमोनेटाइजेशन के वक्त हर कंपनी का हालत खराब होती चली गई। इसमें Funskool भी अछूता नहीं था। 2016 में Funskool को भी बहुत सारे इफ़ेक्ट्स का सामना करना पड़ा, लेकिन 2016 में ही Funskool की अपनी अलग स्ट्रैटेजी भी तैयार हो चुकी थी, क्योंकि उसने फाइट करना ज़्यादा ज़रूरी समझा। फर्स्ट जो स्ट्रैटेजी थी वो थी इंडियन मूवी कैरेक्टर्स के कार्टून कैरेक्टर्स बनाना, यानी कि इससे वो फॉरेन कंट्रीज़ में भी अपने टॉयज़ को एक्सपोर्ट करते थे। इससे मूवी के नाम और मूवी कैरेक्टर्स भी प्रमोट किए जाते थे। है ना मज़ेदार की बात? सेकंड सेकंड स्ट्रैटेजी थी इनोवेटिव टॉयज़ बनाना और डिस्ट्रीब्यूशन चैनल को स्ट्रॉन्ग बनाना। Funskool हमेशा से ही डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क पर बहुत ज़्यादा काम किया करती थी। उसकी ये सेकंड स्ट्रैटेजी इसी पर आधारित थी। Funskool अपने छत्र छाया में बहुत सारे अलग अलग सब ब्रांड्स को भी इंट्रोड्यूस किया, जैसे Giggles, handicrafts, Fundo, play play and learn series. इन सब में उसने तकरीबन 2000 से भी ज़्यादा टॉयज़ बनाए और डोमेस्टिक और इंटरनेशनल मार्केट में इस सब ब्रांड्स को प्रमोट किया। उन्हें ये पता था कि कस्टमर हर एक महीने में तीन से चार नए टॉयज़ मांग रहे हैं। उन्हें ये नहीं पता था कि ये टॉयज़ का ट्रेंड कितना दिन चलेगा, लेकिन वो अपने इस स्ट्रैटेजी से मार्केट में लीडिंग ब्रांड बने रहे। उनका तीसरा स्ट्रैटेजी था मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में अपने स्टोर्स खोलना। उन्होंने ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों जगह स्टोर्स खोले और एक अलग टीम बनाई जिससे ऑनलाइन मर्चेंडाइजिंग, ऑनलाइन स्टोर को प्रमोट और Marketing किया जाता था। उन्होंने चेन्नई, बेंगलुरु, न्यू दिल्ली, कोलकाता, मुंबई और कई अनगिनत शहरों में मोर देन 75 टाउन्स में उन्होंने अपने ऑफलाइन स्टोर्स खोले। उनके टॉयज़ के रेंज 100 से लेके 600 तक के थे, ताकि हर बजट में हर बजट में और हर प्राइस रेंज में बच्चे खिलौने खरीद सकें।
उनकी फोर्थ स्ट्रेटेजी थी एक स्ट्रॉन्गर इंटरनेशनल प्रेजेंस बनाना। उन्होंने अपने बहुत सारे खिलौने के ब्रांड विदेशों में बेचे, जस्ट लाइक श्रीलंका, मालदीव्स, नेपाल, बांग्लादेश, भूटान और यूके। वो यूएस के मार्केट में भी एंटर करना चाहती थी। यहाँ तक कि उन्होंने प्लानिंग भी किया थर्ड मैन्युफैक्चरिंग प्लांट बनाना exclusively for exporting. Porter's five model में सबसे पहले आती है थ्रेट ऑफ एंट्री। ये थ्रेट ऑफ एंट्री क्या है? किसी मार्केट में घुसने से पहले जो धमकियाँ या जो परेशानियों का सामना करना पड़ता है उसे कहते हैं थ्रेट ऑफ एंट्री। अब Funskool के पास थ्रेट ऑफ एंट्री था क्या? इंडियन टॉय लीडिंग ब्रांड तो था Funskool, ठीक है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन जैसे जैसे इंडिया का पर कैपिटा इनकम बढ़ता गया उस हिसाब से दूसरे देशों की तुलना में इंडिया का अभी भी स्तर टॉय के मामले में या टॉय मार्केट के मामले में बहुत कम था। जैसे कि दूसरे देशों में हर फैमिली, हर पेरेंट्स अपने बच्चों के लिए जितने टॉयज़, जितने प्राइसेस के टॉयज़, जितने रेंज के प्राइसेस के टॉयज़ वो ख़रीदते थे, उसके मुकाबले इंडियन मार्केट का रेंज या प्राइस या ख़रीदने का फ्रीक्वेंसी बहुत कम था। धीरे धीरे शहरीकरण बढ़ रहा था, जबकि शहरीकरण के वजह से, अर्बनाइजेशन की वजह से हर पेरेंट्स, हर कपल न्यूक्लियर फैमिली में कन्वर्ट हो रहा था और उनका तो था ही कम बच्चे। फैमिली में कम बच्चे होने के कारण टॉय का खरीदना भी कम होता था। इससे मार्केट तो अच्छी चल रही थी, लेकिन जो डिपेंडेंसी थी टॉय और वीडियो गेम्स की वो दूसरे देशों के तुलना में बहुत कम था। और ग्लोबली भी, इंटरनेशनली भी, वर्ल्ड वाइड भी China world wide toy market का सबसे बड़ा कंपटीटर है, क्योंकि चाइना कम कीमत पर ज़्यादा टॉयज़ बनाती थी और एक्सपोर्ट भी ज़्यादा करती थी। ये चाइनीज़ टॉयज़ का इंपोर्ट करना इंडिया में, ये भी Funskool के लिए एक बहुत बड़ा थ्रेट था। मेन रीज़न क्या था? प्राइस। जैसे कि मैंने कहा कि डिफ़िकल्ट था कम्पीट करना क्योंकि चाइनीज़ प्राइस उसी सेम प्रोडक्ट के लिए बहुत कम में मिलता था कंपेयर टू Funskool, क्योंकि चाइना का कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बहुत कम होता है।
और सेकेंड थ्रेट ऑफ एंट्री था मेटेल, Funskool का सबसे बड़ा कंपटीटर, जो कि टेलीविज़न, फिल्म्स और वीडियो गेम्स जैसे कंटेंट पे खिलौने बनाया करती थी। और मेटेल टॉय प्रोटैगनिस्ट है खिलौने के मामले में। लेकिन Funskool ने हार नहीं मानी। Funskool ने एक क्लेवर मूव अपनाया। उसने क्या किया, इंटरनेशनल ब्रांड से लाइसेंस लिया, जैसे कि Star Wars, cartoon serials such as Tom and Jerry. हाँ, उसने यही सब कार्टून कैरेक्टर्स को बनाकर इंडियन मार्केट में और विदेशों में भी बेचा, ताकि ये थ्रेट ऑफ एंट्री काफ़ी हद तक मिनिमाइज हो गया। सेकंड पोर्टर मॉडल में सेकंड पॉइंट है थ्रेट ऑफ सब्स्टिट्यूट। सिर्फ लीडिंग ब्रांड्स ही नहीं, लीडिंग ब्रांड के टॉयज़ के डुप्लीकेट आइटम्स जो कि सब्स्टिट्यूट होते थे किसी ब्रांड के या किसी टॉय मार्केट के, उससे भी Funskool को बहुत बड़ा थ्रेट मिल रहा था। जैसे कि N E R F blasters and darts game का जो एक लाइसेंस प्रोडक्ट था Funskool का, उसका सब्स्टिट्यूट, उसका डुप्लीकेट टॉय बनाया जा रहा था जो कि सिर्फ वन सिक्सटी रुपीज़ में अवेलेबल था, जो कि चाइना का भी सिमिलर प्रोडक्ट था। लेकिन वही प्रोडक्ट 225 में Funskool का बिक रहा था। तो क्यों कोई इंडियन कंज्यूमर एक हाई प्राइस की प्रोडक्ट को खरीदेगी? ऑब्वियसली वो सब्स्टिट्यूट को खरीदेगी, और वो भी कम कीमत पर उन्हें ज़्यादा मिल रहा था। पर इंडियन गवर्नमेंट ने जब इंपोर्ट किए हुए खिलौने पर कुछ गाइडलाइंस जारी किए, कुछ लिमिटेशंस, कुछ रेस्ट्रिक्शंस जारी किए, तब जाके Funskool अपने 20%, I think more than 20% अपने एनुअल रेट के हिसाब से अपनी पोजीशन को इंडियन मार्केट में मेंटेन कर पाई। इसके बावजूद भी उसके पास एक और मेजर थ्रेट आया, जो कि था डिजिटल गेम्स, जिसमें अभी तक Funskool का एक कदम भी नहीं जमा था, क्योंकि इस कैटेगरी में, डिजिटल गेम्स के कैटेगरी में Funskool अभी तक आया भी नहीं था, जो कि 2018 के एंड तक इस सेगमेंट में, डिजिटल गेम्स के सेगमेंट में ये एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि ट्रेडिशनल टॉयज़ को भी सरपास कर देगा। पोर्टर मॉडल का तीसरा पॉइंट है bargaining power of suppliers. Chinese market का लो कॉस्ट बहुत सारे रीज़न की वजह से था, क्योंकि लो कॉस्ट का लैंड, लेबर, रॉ मटेरियल, जबकि Funskool का राइवल मेटल भी इस चीज़ का एडवांटेज ले रहा था, ताकि जो सब्सिडियरी कंपनीज हैं चाइना कंपनी की, वो इंडिया में आ सके।
चौथा पॉइंट है bargaining power of buyers. Funskool safety और क्वालिटी स्टैंडर्ड पे काम करती थी, उसका ये यूएसपी था, जबकि इसी वजह से उसके खिलौने के प्राइस भी बड़े होते थे। बायर्स बार्गेनिंग करते थे, जबकि उनके पास ऑप्शन था चाइनीज़ टॉयज़ का, जो कि कम कीमत पर बिकती थी। इसी वजह से इकोनॉमिकल और अफोर्डेबल गुड्स के बीच भी एक थ्रेट आया। चौथा पॉइंट है bargaining power of buyers. Funskool safety और क्वालिटी स्टैंडर्ड पे काम करती थी, उसका ये यूएसपी था, जबकि इसी वजह से उसके खिलौने के प्राइस भी बड़े होते थे। बायर्स बार्गेनिंग करते थे, जबकि उनके पास ऑप्शन था चाइनीज़ टॉयज़ का, जो कि कम कीमत पर बिकती थी। इसी वजह से इकोनॉमिकल और अफोर्डेबल गुड्स के बीच भी एक थ्रेट आया।
तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.